स्वयं सहायता समूह और उनके कार्य। स्वयं सहायता समूह मतलब 10-12 लोगों का इकट्ठा आकर किसी एक विशिष्ट तरीके का काम रोजगार के माध्यम से पूरा करना। इस रोजगार के माध्यम से औरतें खुद बचत करती हैं। बचत की आदत लगाना ये स्वयं सहायता समूहों का प्राथमिक उद्देश्य होता है। दैनिक बचत कर मुश्किल समय में उस बचत का फायदा होता है। सामूहिक बचत के माध्यम से कर्ज निकालने पर आने वाली समस्या पर मात करने के लिए स्वयं सहायता समूहों का उपयोग हो सकता है। गरीब लोगों को छोटे स्तर पर कर्ज उपलब्ध होने के लिए स्वयं सहायता समूह कारगर साबित होता है। महिला सक्षमीकरण के लिए भारत सरकार के अनेकों कार्यक्रमों में से एक स्वयं सहायता समूह का कार्यक्रम है। निम्न स्तर की महिलाओं को बचत का महत्व समझें और वो खुद कुछ आर्थिक निर्णय ले सकें, इसके लिए उनमें आत्मविश्वास निर्माण हो, ये महिला स्वयं सहायता समूह के अनेक उद्देश्यों में से एक उद्देश्य है। स्वयं सहायता समूह एक संस्था के तौर पर काम करते हैं। निम्न स्तर का समाज बचत के माध्यम से अपना जीवन स्तर बढ़ाने का प्रयास करे, इसके लिए स्वयं सहायता समूह प्रोत्साहित करता है। इसमें समान सामाजिक और आर्थिक वर्ग के लोगों का एक साथ मिलकर समान उद्देश्य और कार्य प्रणाली को मद्देनजर रखते हुए उसके अनुसार एक संगठन के तौर पर काम करना अपेक्षित होता है, इसीलिए उसे स्वयं सहायता समूह कहा जाता है। ग्रामीण इलाके में या शहरों में जहाँ वंचित समाज या आर्थिक रूप से समृद्ध ना होने वाले समाज रहते हैं, वो बहुत बुनियादी ज़रूरतों के लिए संघर्ष करते रहते हैं, जैसे कि गरीबी, निरक्षरता, कौशलों की कमी, कौशल हो फिर भी अवसर ही उपलब्ध ना होना या औपचारिक रूप से मिलने वाला कर्ज इत्यादि। ऐसी समस्याओं का निजी स्तर पर निराकरण करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन जब एक साथ मिलकर इस तरह की समस्याओं का निराकरण करने का प्रयास किया जाता है, तब ऐसी समस्या का मुकाबला करना संभव होता है। ऐसे वक्त में बचत समूह या स्वयं सहायता समूह ये गरीब और उपेक्षित वर्ग के लिए एक वाहन बनता है और स्वयं रोजगार तैयार करके इन्हीं वर्गों को समृद्ध होने में मदद करता है।
स्वयं सहायता समूह स्थापन करने की प्रक्रिया। स्वयं सहायता समूह स्थापन करने का निर्णय लिया जाए तो सबसे पहले जरूरी है कि इसकी आवश्यकता क्या है, ये आपका उद्देश्य स्पष्ट होना चाहिए। मतलब इसके लिए एक समान प्रेरणा होना जरूरी है और वो भी सामूहिक प्रेरणा हो। स्वयं सहायता समूह के सदस्य सिर्फ महिलाएं, सिर्फ पुरुष या महिलाएं और पुरुष दोनों साथ में भी हो सकते हैं। ये संख्या 20 या उससे भी कम होनी चाहिए। ये एक समूह है, इसका मतलब कुछ महिलाएं और कुछ पुरुष इकट्ठा आकर ये समूह तैयार होगा। इसके लिए ये स्वयं सहायता समूह क्यों स्थापन करना है और उसके लिए किन-किन चीजों की आवश्यकता है, इसके लिए कितना समय दिया जाना जरूरी है, इससे कौन सी समस्या हल की जा सकती है, इसका उद्देश्य क्या है, उद्देश्य पूरा करने का तरीका क्या होने वाला है, ये सारी बातें स्पष्ट होना और वो सारी बातें एक दूसरे को समझाना बहुत जरूरी और पहला कदम है। पहली बैठक का आयोजन। स्वयं सहायता समूह स्थापन करने का निर्णय होने के बाद उसके लिए कम से कम 10 से 20 लोगों का समूह होना अनिवार्य है। उसके बाद पहली बैठक का आयोजन करना जरूरी है। इस बैठक में स्वयं सहायता समूह स्थापन करने के संदर्भ में प्रस्ताव मंजूर करना होता है। बैठक में बचत समूह की धारणा, नियम और शर्तें, ये सब बातें सदस्यों को समझाई जाती हैं। इसमें समूह के सभी सदस्यों की आर्थिक स्थिति ध्यान में रखते हुए सर्वसम्मति से एक महीने में कितनी बार कितनी रकम बचत करनी है और उसकी अवधि क्या होगी, इसका निर्णय लिया जाता है। समूह का नाम निश्चित किया जाता है। सर्वसम्मति से समूह में ही अध्यक्ष, सचिव और कोषाध्यक्ष नियुक्त किए जाते हैं। बैठक में पास हुए प्रस्ताव को लिखा जाता है। समूह में नियुक्त हुए अध्यक्ष, सचिव और कोषाध्यक्ष के दस्तखत लिए जाते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि स्वयं सहायता समूह की रचना लोकतांत्रिक मूल्यों के आधार पर की गई है, इसलिए समूह के हर सदस्य को समान अधिकार होते हैं। प्रस्ताव बैंक में पेश करना। पहली बैठक में पास हुए प्रस्ताव की एक कॉपी बैंक में पेश करके बैंक में समूह के नाम से खाता खोलें। इसके साथ सभी सदस्यों के नाम, उनके पहचान पत्र, फोटो इत्यादि बैंक में खाता खोलने के लिए जरूरी कागजात जोड़ दें।
प्रस्ताव पर समूह के नाम का स्टैंप, उस पर अध्यक्ष, सचिव और कोषाध्यक्ष के नाम और उनके दस्तखत हों। प्रस्ताव के अनुसार जो रकम जमा हुई हो वो बैंक में जमा कर दें। ये रकम हर महीने बैंक में नियमित रूप से जमा करते रहें। तिमाही मूल्यांकन। स्वयं सहायता समूह स्थापन हो जाए और बैंक में खाता खोल देने के बाद समूह का काम शुरू होता है। करीब हर तीन महीने के अंतराल में समूह का मूल्यांकन करें। सदस्य नियमों का पालन कर रहे हैं या नहीं, पैसे समय पर जमा हो रहे हैं या नहीं, सदस्यों को एक साथ काम करना पसंद आ रहा है या नहीं, सदस्यों की एक दूसरे के साथ बनती है या नहीं, समूह में कुछ समस्या तो नहीं, इसकी जांच कर लें। कुछ बदलाव करना जरूरी हो तो वो करें। कुछ सदस्य समूह से निकल जाते हैं, उसके अनुसार नए सदस्यों को प्रवेश दें। पुराने सदस्यों की रकम वापस करते वक्त कुल कितनी रकम वापस मिलेगी, कब मिलेगी, उस पर कितना ब्याज मिलेगा, इसके बारे में चर्चा करें। नियमित रूप से बैठकें लेते रहें। राशि का नियोजन। जिस अवधि के लिए समूह की राशि बैंक में जमा की गई है, उस राशि पर बैंक उनके नीति के अनुसार ब्याज देती है। ब्याज के साथ मिली राशि का नियोजन कैसे करें, इसके बारे में भी एक साथ निर्णय लें। जो भी निर्णय होगा उसे लिख लें। उसके अनुसार राशि का नियोजन कर लें। ये राशि समान रूप से बांट ली जा सकती है, किसी सदस्य को कर्जे के रूप में दी जा सकती है, लेकिन ये जमा हुई राशि सिर्फ समूह के सदस्यों को ही कर्ज के रूप में मिलती है। ये कर्ज उस सदस्य को किश्तों में समूह को वापस करना अपेक्षित होता है। स्वयं सहायता समूह के व्यवहार के लिए समूह के सदस्य कर्ज देना है या नहीं, देना हो तो कौन से दर से, किसे देना है और भुगतान के बारे में नियमों का निर्णय लेते हैं। जमा की गई हुई राशि अन्य प्रोजेक्ट में निवेश की जा सकती है या कुछ राशि का बंटवारा कर बाकी बची राशि में से कुछ नया उद्यम शुरू किया जा सकता है। समूह के लिए कुछ कार्यक्रम कर सकते हैं, जैसे कि स्वास्थ्य जांच शिविर, किसी उद्योग का प्रशिक्षण या प्रबोधन का कोई कार्यक्रम आयोजित करना। ये या इस तरह के कई विकल्पों से राशि का नियोजन किया जा सकता है, लेकिन ये सब सर्वसम्मति से होना जरूरी है।
स्वयं सहायता समूह के फायदे। संगठन बनता है और बचत और कम खर्चों की आदत लगती है। सदस्यों को बचत की आदत लगती है और बैंक के व्यवहार पता होते हैं। स्वयं सहायता समूह की वजह से मुश्किलों के वक्त अत्यावश्यक समय पर तुरंत और आसानी से कर्ज मिल जाता है। साहूकार से मिले कर्ज की तुलना में बहुत कम ब्याज दर पर आर्थिक सहायता मिलती है। इसकी वजह से सदस्यों की आपस की आर्थिक समस्या हल की जाती है। स्वयं सहायता समूह की वजह से रोजगार का निर्माण होता है, जिससे अर्थार्जन और आजीविका के नए अवसर मिलते हैं। सदस्यों में आपस में सहकार्य और विश्वास निर्माण होता है। समाज में स्थान निर्माण होता है। सदस्यों को संगठन का आधार मिलता है। महिलाओं का घर के बाहर निकलने से उन्हें नई चीजें सीखने के अवसर मिलते हैं। महिलाएं स्वावलंबी होती हैं। उन्हें बचत करना, कर्ज लेना और उसका भुगतान करने जैसे आर्थिक व्यवहारों की जानकारी मिलती है। इससे उनका आत्मविश्वास बढ़ता है और भुगतान की आदत लगती है। सरकार के लोक कल्याण की विभिन्न योजनाओं के बारे में पता चलता है। फिलहाल जो जानकारी उपलब्ध हुई है, उसके अनुसार जो स्वयं सहायता समूह कार्यरत हैं, उन्हें एक साल बाद प्रति सदस्य एक हजार रुपये और ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस हजार रुपयों तक व्यवसाय करने के लिए नकद ऋण मिलता है। फिलहाल जो जानकारी उपलब्ध हुई है उसके अनुसार गरीबी रेखा के नीचे के स्वयं सहायता समूह को व्यवसाय करने के लिए एक लाख पच्चीस हजार रुपये या पचास प्रतिशत इसमें से जो भी कम हो, उतनी राशि का अनुदान मिलता है।